नमस्कार, मैं हूं रेणु कुमारी, आप देख रहे हैं Public Asia News चैनल। इसी के साथ अब वक्त है haryana की बड़ी खबरों का। पहली खबर की ओर चलते बता दें, कुछ दिन से ये चर्चा जोरों पर थी कि haryana में कांग्रेस संजय दत्त को करनाल लोकसभा सीट से प्रत्याशी घोषित कर सकती है। करनाल से भाजपा की तरफ से पूर्व सीएम मनोहर लाल उम्मीदवार के तौर पर मैदान में हैं। अब संजय दत्त ने इस पर सफाई दी है। संजय दत्त ने अपने एक्स हैंडल से ट्वीट करते हुए लिखा कि मैं अपने राजनीति में शामिल होने की सभी अफवाहों पर विराम लगाना चाहता हूं। मैं किसी पार्टी में शामिल नहीं हो रहा हूं या चुनाव नहीं लड़ रहा हूं। अगर मैं राजनीति क्षेत्र में कदम रखने का फैसला करता हूं तो मैं इसकी घोषणा करने वाला पहला व्यक्ति होऊंगा। कृपया अभी तक मेरे बारे में खबरों में जो चल रहा है उस पर विश्वास करने से बचें। और अगली खबर की ओर चलते बता दें, कुरुक्षेत्र में आम आदमी पार्टी के प्रत्याशी सुशील गुप्ता के समर्थन में पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान सोमवार शाम को रोड शो निकालेंगे। उनके रोड शो से कुछ घंटे पहले ही प्रशासनिक टीम ने बैनर, पोस्टर व स्वागत द्वारा हटा दिए गए। स्वागत द्वार हटा दिए गए। इससे आम आदमी पार्टी कार्यकर्ताओं में रोष पनप गया। कार्यकर्ताओं ने तत्काल ही अधिकारियों को पोस्टर बैनर लगवाने व रोड शो निकाले जाने की अनुमति दिखाई। साथ ही जिला उपायुक्त के साथ बातचीत भी करवाई। इसके बाद मौके पर पहुंचे अधिकारियों का रवैया बदलता हुआ दिखाई दिया। कार्यकर्ता अधिकारियों द्वारा ही हटाए गए बैनर व पोस्टर वापस लगवाए जाने पर अड़े रहे। आम आदमी पार्टी जिला अध्यक्ष विशाल कुमार ने आरोप लगाया कि किसी भाजपा नेता के इशारे पर यह कार्रवाई की गई है, जबकि उन्होंने चुनाव आयोग के नियम अनुसार अनुमति ली है। ये रोड शो को खराब करने का प्रयास है, लेकिन कार्यकर्ताओं का मनोबल इस तरह कमजोर होने वाला नहीं है। और अगली खबर की ओर चलते बता दें, haryana में nayab singh saini के सीएम बनने के बाद से नाराज चल रहे पूर्व गृह एवं स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज अब भी नहीं माने हैं। वे गाहे बवाहे अपना दर्द बयां करते रहते हैं। अब उनके एक साक्षात्कार से सियासी गलियारों में हलचल मच गई है। एक इंटरव्यू में विज ने अपना दर्द बयां करते हुए कहा कि मुझे मालूम नहीं था कि मुख्यमंत्री बदला जाएगा। इस संबंध में ना ही किसी ने मुझे बताया। उन्होंने आगे कहा कि मैं haryana का सबसे वरिष्ठ विधायक हूं, छह बार का विधायक हूं। शायद ये बात दूसरे विधायक मंत्रियों को पता ना हो, लेकिन मनोहर लाल को निश्चित पता होगा। उस दिन मैं पूर्व सीएम मनोहर लाल की गाड़ी में बैठक में राज्यपाल आवास पर त्यागपत्र देने भी गया था, तब भी उन्होंने इसकी जानकारी मुझे नहीं दी। और अगली खबर की ओर चलते बता दें, रोहतक की जनता कॉलोनी से लापता दोनों भाइयों का सुराग नहीं लग सका। दोस्तों ने खुलासा किया कि बड़ा भाई हिमांशु हाथ धो रहा था, पैर फिसलने से बह गया। छोटा भाई नितिन उसे बचाने के लिए कूद गया, लेकिन दोनों ही बह गए। पुलिस एनडीआरएफ की टीम की मदद से दोनों को तलाश कर रही है, लेकिन कामयाबी नहीं मिल पाई है। और आखिरी खबर की ओर चलते बता दें, haryana के सोनीपत में इंडियन कॉलोनी में चोर बंद घर के ताले तोड़कर सोने चांदी के आभूषण चोरी कर ले गए। पीड़ित परिवार घर पहुंचा तो चोरी का पता लगा, जिस पर मामले से पुलिस को अवगत कराया गया। पुलिस ने जांच के बाद चोरी का मुकदमा दर्ज कर लिया है। ऐसी ही तमाम जानकारी के लिए देखते रहें Public Asia News चैनल। नमस्कार।